आज हम बनाएँगे रेस्टोरेंट जैसा स्वादिष्ट कॉर्न सूप। इसे हम बहुत ही कम सामान में बनाएँगे और यह बहुत ही हेल्दी होता है। हमने कॉर्न ले ली है, हम इसके दाने निकाल लेंगे। हमने कॉर्न के दाने निकाल लिए हैं, इन्हें हम अच्छे से धो लेंगे। हमने इन्हें अच्छे से धो लिया है और इसमें पानी डाल लिया है। अब हम इसे अच्छे से उबाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे कॉर्न अच्छे से उबल चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम इन्हें अच्छे से ठंडा होने देंगे। हमने कुछ दाने निकाल लिए हैं, इन्हें हम मिक्सर में नहीं पीसेंगे। बाकी कॉर्न के दानों को हमने मिक्सर के जार में निकाल लिया है, इन्हें हम अच्छे से पीस लेंगे। हम इसमें आवश्यकता अनुसार पानी डाल लेंगे और इसे हम और पीसेंगे, जिससे कि हमारा इस तरह का स्मूथ पेस्ट तैयार हो जाए। हमने तवा ले लिया है, इसे हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच घी डाल लेंगे। इसे हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा घी मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें एक चम्मच मैदा पाउडर डाल लेंगे और अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। इससे हमारे सूप में स्पेशल टेस्ट आएगा और हमारा सूप पीने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। हम मैदे को धीमी आँच यानी कि स्लो फ्लेम पर पका रहे हैं। इसे हम चलाते रहेंगे जिससे कि हमारा मैदा ना जले और अच्छे से भुन जाए। हमें इस तरह से करना है, आप देख सकते हैं। अभी हम मैदे को और भुनेंगे और इसे हम चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं हमारा मैदा अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे। हमने इसमें लगभग एक गिलास पानी डाला है। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे जिससे कि हमारा मैदा पानी में अच्छे से मिल जाए। हमने मैदे को भून लिया था, इसलिए यह पानी में आसानी से मिल जाएगा। हमें इसे इस तरह से मिलाना है जिससे कि हमारा मैदा पूरी तरह पानी में मिल जाए और इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना हो। चम्मच पर लगे हुए मैदे को भी हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं यह इस तरह का हो चुका है और अब इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं हैं। अब हम इसमें कॉर्न को पीसकर बनाया हुआ पेस्ट डाल लेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम मध्यम आग यानी कि मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे। हमें इसे अच्छे से मिला लेना है। अब हम सूप में और पानी डाल लेंगे क्योंकि हमारा सूप बहुत गाढ़ा था। हमें इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग पानी डालना है और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। इसे हमें मीडियम आग पर पकाना है और इसे हम चलाते रहेंगे।
अब हम सूप में स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे। हमें सूप में कम नमक पसंद है, इसलिए हमने इसमें एक तिहाई चम्मच नमक डाला है। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी शक्कर डाल लेंगे और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे तेज़ आग यानी कि हाई फ्लेम पर पकाएँगे और इसे हम चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं हमारा सूप इस तरह का हो चुका है। अब हम इसमें कॉर्न के दाने डाल लेंगे और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और अभी हम सूप को और पकाएँगे। इसे आप घर पर ज़रूर बनाएँ, यह आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा और यह बहुत ही कम सामान से बन जाता है और यह बहुत ही हेल्दी सूप है। इसे हमने सिर्फ दस रुपये की कॉर्न में बनाया है। आप भी इसे आसानी से घर पर बना सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारे सूप में उबाल आ चुका है। इससे हमें पता चलता है कि हमारा सूप पूरी तरह अच्छे से पक चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम इस कॉर्न सूप का टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें क्रीम डाल लेंगे। हमने इसमें घर के दूध से निकाली हुई मलाई डाली है। आप इसमें क्रीम भी डाल सकते हैं। इसे हमने अच्छे से मिला लिया है। हमारा कॉर्न सूप पूरी तरह रेडी है और यह रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा स्वाद बना है। आप भी इसे घर पर ज़रूर बनाएं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।